नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी कपकी के न्यूज तक चनल पर जालो श्रोई लोग सबाद चुनाओं में बीजीपी की उमिद्वार के रूप में देवजी भाई पटेल के चैन की चल रही आम चप्चा के बीच बीजीपी की राइस बारासा नहीं रहेगी जेश की प्रण बहुमत से बनने वाली मोधी सरकारदवार हर सेत्र में जनता का जहां तक बले मन मौवा हो लेकिन चोकिदर पटेल की दवीदर से शिरोई की जनता में खासी नाराज दी जहां तक पटेल को पहली बार बीजीपी ने पेरासूट उमीदवार के रूप में उतारा तब भी कारे करता हुमें गेरी नारज की थी लेकिन गिले सिके बुला करें दो दड़ों में बटी कांग्रेस को मात देने में पटेल काम्याब हो गए थे बोर तलब है कि बीजीपी और कांग्रेस ने जाती बाद वोटों की बहुत न देखते हुए परिशिमन लगू होने के बाद बीजीपी ने चोधरी समाल से देवजी भाई पटेल को पेरासूट उमीदवार को में उतारा था बर में मोधी लेहर के माहूल से जालोर शिरोई में बीजीपी ने लगातार दूसरी बार देवजी पटेल को मौका दिया मोधी लेहर के बने माहोल में जालोर शुरूई की जन्ता ने सांसत पटेल के पहले गारेगाल के पुरन विपलता को नदर अंदाज करते हुए मोधी के नेतरतों को पार्त मेकता देते हुए दुबारा सांसत चुनकर देवजी पटेल को जितवा दिया लेकिन नीचे के अंतिम कडिशे के अंदर की शिर्मोर तक बीजी भी की सत्ता होने के बाद भी देवजी पटेल जन्ता के विश्वास और उमिदोरों पर खरा नहीं उतर सके यही नीचे शांसत द्वारा गोट दिये गए गाउन ठंडी वेरी परदान पंत्री के उस आधरस गाउं में शांसत उंगलियों पर गिनाने लायक कामों के साथ तक नहीं छोड़ सके के जी नीचे शांसत पटेल ने अपने दूसरे कारे काल में शिरोई जिले में से दूरी भी बनाये रखी देश में आताकवाद हमले के बाद बनी परिश्टितियों ने एक बार फिर से मोदी के नेतलतों का मावल बनता दिक रहा है और उस मावल में बीची बीद्वार तीसरी बार देवजी पटेल पर विश्वाद जता कर उमिद्वार बनाया गया लिकिन पीची पी की जाती वाद की बहुलता वाले वोट बैंक को आदार रखने की सोच शुरूए जिले में विकास करवाने में एपर रखने सांसा देवजी पटेल की उमिद्वार को लेकर कार्य करताओं उसे भी राय समारी में अलेना कहीं पीची पी के लिए मुश्क्यन है करदी की इस बार इस बात से कताई इंकार नहीं किया जा सकता, कांगरेस के उतार है इस लोग सबाइशिंट से रानी वाड़ा के पुरो विदाएक रतंदिवासी को मेजान में उतार है, ऐसे में अगर देव जी फटेज के परति दूंदी रतंदिवासी से मुकाबला है, तो बेजीपी के खार कांगरेस के रतंदिवासी डंका ना बजा दे, दोस्तों राजनिति से जुड़ी हर परकार की खबरें आपके भी इसलाता रहूंगा, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, तो बहुत बहुत धन्यवाद, अगर नई किया है, तो रेड कलर का सब्सक्राइ कर दो सब्सक्राइब।